नमस्कार, स्वागत है आपका Desh ki Baat में। मैं हूं दीपक डोभाल। कुंभ की धरती से जैसा कि उम्मीद थी एक बड़ा सियासी संदेश निकलेगा, ठीक वैसा ही हुआ। RSS के दूसरे नंबर के शीर्ष लीडर भैया जी जोशी ने ram mandir के लिए डेडलाइन तय कर दी है। 2025 तक ram mandir निर्माण का अल्टीमेटम एक तरह से दिया गया है BJP को। यह कहा गया कि भारत का विकास ram mandir के निर्माण की इसी तिथि के बाद रफ्तार पकड़ेगा। लेकिन क्या इस ऐलान को BJP पर दबाव समझा जाए? क्योंकि जब प्रधानमंत्री अपने सबसे बड़े इंटरव्यू तक में मंदिर को लेकर भारतीय न्याय प्रणाली के हिसाब से चलने की बात कह रहे हैं, तो क्या संघ को यह बात ठीक नहीं लगी? प्रधानमंत्री की अपनी बात को रखने और भैया जी जोशी के ऐलान के बीच ज्यादा समय नहीं गुजरा है, इसलिए यह सवाल पैदा हो रहा है कि इस के क्या मायने आखिर निकाले जाएं। लेकिन इस ऐलान को इस नजरिए से भी देखा जा सकता है कि BJP संघ की ओर से आई इस बात को राहत के तौर पर ले सकती है, यानी कि यह भी हो सकता है कि RSS ये कह रही है कि वो अभी जल्दबाजी में नहीं है, खुद को थोड़ा सा दबाव मुक्त मान सकती है BJP. लेकिन कुंभ की धरती से जो बात निकली है वो दूर तक लग जाएगी। इसलिए इस रिपोर्ट को सबसे पहले आप देखिए ताकि आपको हर बात समझ में आ जाए। लौटेंगे तो इस मुद्दे पर तफसील से आगे चर्चा करेंगे, लेकिन सबसे पहले Desh ki Baat की यह खास रिपोर्ट। मंदिर पर BJP को RSS की डेडलाइन, 2025 तक बने भव्य मंदिर। संघ का बयान राहत लेकर आया या मंदिर पर कसा RSS ने तंज? चुनावी मौसम में ram mandir की छाया BJP का पीछा नहीं छोड़ रही है। मंदिर निर्माण में देरी पर संतों में नाराजगी दिखी तो राम भक्त सरकार से तारीख पूछ रहे हैं। मंदिर निर्माण पर विपक्षी तो विपक्षी, अपने सहयोगी भी BJP पर तंज कसने से बाज नहीं आ रहे। अब संघ ने मोर्चा खोला है। Rashtriya Swayamsewak Sangh के सरकार्यवाह भैया जी जोशी का ram mandir पर बड़ा बयान आया। भैया जी जोशी ने कहा कि 2025 में ram mandir का निर्माण होगा और इसके बाद विकास को गति मिलेगी।
राष्ट्र की चेतना का केंद्र है, करोड़ों करोड़ लोगों की श्रद्धा का केंद्र है, विश्वास का केंद्र है। मंदिर तो हजारों है।
और इस Ayodhya के मंदिर निर्माण के बाद फिर एक बार देश अगले डेढ़ सौ वर्षों के लिए पूंजी प्राप्त करेगा और आगे बढ़ने वाला देश बनेगा।
भैया जी जोशी के इस बयान के पहले कई मतलब निकले। इसे BJP को संघ की ओर से राहत की तरह देखा गया तो 2025 का नाम सुन भक्तों में अधीरता भी दिखी, लेकिन बाद में भैया जी ने अपने बयान पर सफाई दे दी। उन्होंने कहा कि उनका मतलब था कि 2025 तक मंदिर बन जाएगा, न कि 2025 में मंदिर बनना शुरू होगा।
जो कहा है 2025 आते आते ram mandir का काम पूरा होता हुआ हम देखेंगे, ऐसा हमारा विश्वास है।
वैसे BJP बार बार मंदिर निर्माण पर अपना स्टैंड साफ कर चुकी है। खुद प्रधानमंत्री भी कह चुके हैं कि वो अदालती कार्रवाई को बाईपास करने के पक्ष में नहीं है। अब पार्टी की ओर से भी प्रधानमंत्री की बात दोहराई जा रही है।
माननीय प्रधानमंत्री जी ने भी जब उनसे यह सवाल किया गया तब संविधान की मर्यादा में रहकर किस प्रकार से भारत सरकार इस मुद्दे पर अपना कार्य करेगी, उस पर प्रधानमंत्री जी स्वयं बोल चुके हैं।
उधर विपक्ष BJP पर कोर्ट के फैसले के बिना ram mandir की तारीखों की घोषणा के इल्जाम लगा रहा है। कुल मिलाकर यह तय है कि ram mandir को BJP राम भरोसे नहीं छोड़ सकती। दबाव चारों तरफ से है। ऐसे में सवाल यह है कि क्या अब अध्यादेश ही आखिरी रास्ता है? क्या चुनाव तक BJP संघ और राम भक्तों का दबाव झेल पाएगी? क्या RSS ने BJP को मोहलत दी है या मंदिर निर्माण में देरी पर कसा है तंज? इन्हीं सब मुद्दों पर होगी आज Desh ki Baat. जी, और राजनीतिक हलकों में भैया जी जोशी की इस बात को इसीलिए सीरियसली लिया जा रहा है क्योंकि ये माना जाता है और ये देखने में भी आया है कि RSS कोई भी बयान ऐसे हल्के में नहीं देती है। कोई भी बयान जो भी होता है वो नपा तुला और पूरी स्ट्रैटेजी के साथ होता है और पूरे जिम्मेदारी के साथ दिया जाता है। इसीलिए इस बयान के कई मायने निकाले जा रहे हैं। क्या ये BJP BJP के ऊपर ram mandir बनाने के प्रेशर टैक्टिक्स है या फिर ये माना जाए कि BJP को एक तरह से मोहलत दे दी है, BJP को राहत दी है? दोनों पक्ष हैं इसके और इन दोनों पक्षों पर हम विस्तार से चर्चा करेंगे आज के पैनल से। सबसे पहले आपका परिचय करा दें अपने मेहमानों से। हमारे साथ हैं अनिला सिंह, जो कि प्रवक्ता हैं BJP की। टीवी डिबेट्स में आप BJP का जाना पहचाना चेहरा है, उनका पक्ष रखती हैं। Greater Noida Institute of Medical Sciences की निदेशक भी हैं। अनिला जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका। इसके अलावा हमारे साथ हैं निशांत वर्मा, जो कि राजनीतिक विश्लेषक हैं, राजनीतिक विषयों पर खुलकर राय रखते हैं। उन्नीस सौ छियानवे से लीगल एक्टिविस्ट के तौर पर भी इनकी पहचान है। निशांत जी, आपका भी बहुत बहुत स्वागत है।
और हमारे साथ जुड़ चुके हैं प्रोफेसर संगीत रागी, जो कि RSS विचारक हैं, दिल्ली यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर हैं, RSS की विचारधारा के समर्थक हैं, कहने की जरूरत नहीं। प्रोफेसर संगीत, आपका बहुत बहुत स्वागत है। हमारे साथ हैं विनोद बंसल, जो कि प्रवक्ता हैं वीएचपी के, सामाजिक कार्यकर्ता और लेखक हैं। Ram mandir जल्द बनवाने की लंबे समय से मुहिम का हिस्सा रहे हैं, उसकी मांग कर रहे हैं। विनोद जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका। हमारे साथ हैं डॉक्टर तस्लीम रहमानी, जो कि प्रेसिडेंट हैं एमपीसीआई के, Muslim political council of India के फाउंडर प्रेसिडेंट, भारतीय राजनीति पर खुलकर राय रखते हैं। डॉक्टर तस्लीम, बहुत बहुत स्वागत है आपका। हमारे साथ हैं ईशकरण सिंह भंडारी, जो कि वकील हैं, सुप्रीम कोर्ट में वकालत करते हैं, पत्र पत्रिकाओं में आप उनके नियमित लेख लिखते सुनते होंगे, पढ़ते होंगे। आपका भी बहुत बहुत स्वागत है ईशकरण इस डिबेट में। चलिए, और डिबेट की शुरुआत हमेशा की तरह रैपिड फायर राउंड से। रैपिड फायर राउंड में हम फटाफट तीन सवाल अपने मेहमानों से पूछते हैं और उसका जवाब उनको देना होता है हां या ना में। और अगर आपको लगता है कि हां या ना में आपका जवाब नहीं है तो आप नो कमेंट्स भी कह सकते हैं, लेकिन हमारी और जनता की अपेक्षा आपसे यही रहेगी कि हां या ना में जवाब दें, ताकि हमें पक्ष का पता चल पाए और उसका विश्लेषण फिर उस हिसाब से आगे किया जाए। तो रैपिड फायर राउंड का सबसे पहला सवाल यह रहा, क्या मोदी सरकार को संघ ने नई तारीख देकर राहत दी है? सीधा सा सवाल, अनिला सिंह, यस या नो?
मुझे नहीं लगता कि ऐसी कोई बात है।
ठीक,
सबजुडिस्ड है केस कोर्ट में।
नो। निशांत वर्मा,
नहीं, बिल्कुल भी नहीं, कोई राहत नहीं थी।
ठीक। प्रोफेसर संगीत रागी,
No comments.
no comments. Vinod Bansal, Vinod ji मेरी आवाज आ रही है आप तक?
हाँ, मैंने बोला नहीं।
नहीं, ओके। डॉक्टर तस्लीम,
नहीं, बाहर का रास्ता दिखाया।
ठीक। इशकरण सिंह भंडारी,
नहीं, कोई राहत नहीं दी है।
ओके। तो यह था हमारा पहला सवाल रैपिड फायर राउंड का। और अब दूसरा सवाल, क्या संघ का इशारा जल्द अध्यादेश को लेकर है? अनिला सिंह,
नहीं, मुझे नहीं लगता।
निशांत, आपकी राय?
अध्यादेश तो पॉसिबल ही नहीं है, जवाब है नहीं।
प्रोफेसर संगीत,
अगर वहां से उस बोर्ड से।
नो कमेंट्स, बहुत इंटरेस्टिंग है। विनोद बंसल साहब, क्या अध्यादेश?
जी हाँ, अध्यादेश जल अध्यादेश जल्दी आए, यही है।
यही है। डॉक्टर तस्लीम?
नो।
नहीं। इशकरण सिंह?
लीगल वे में ram mandir बनाया जाए, चाहे अध्यादेश हो चाहे कानून हो, जो भी प्रक्रिया हो उसके अनुसार।
नहीं, संघ का इशारा इस बयान के बाद आपको क्या लगता है, ये BJP को अध्यादेश के लिए ये सवाल है?
मेरी तरफ से उनका इशारा है कि ram mandir बनाया जाए, लीगल मीन्स तो सरकार को देखने हैं।
ठीक है, हाँ मैं आपका जवाब ले रहा हूं मैं। चलिए, और तीसरा सवाल है, बड़ा सिंपल सा सवाल है और तमाम मेहमानों से सीधे हम पूछेंगे, क्या कोर्ट के बाहर समझौते से ram mandir बन पाएगा? अनिला सिंह।
बिल्कुल बन सकता है अगर प्रयास हो तो।
ठीक। निशांत?
माफ कीजिएगा, नहीं बन पाएगा।
ठीक। संगीत रागी?
बिल्कुल नहीं बन पाएगा।
विनोद बंसल?
नहीं।
डॉक्टर तस्लीम?
हाँ, इसी रास्ते से ही बनेगा और कोई रास्ता नहीं है।
ठीक। इशकरण सिंह?
बन सकता है, समझौते से भी बन सकता है।
ठीक, थैंक यू. तो ये था हमारा रैपिड फायर राउंड और इसमें जो जवाब आए हैं बड़े दिलचस्प आए हैं, इस पर हम आगे विश्लेषण करेंगे। लेकिन फिलहाल आज का कड़क सवाल जो पूछते हैं हम अपनी देश की जनता से, देश की जनता से हमारा सीधा सा सवाल है, क्या ram mandir पर मोदी सरकार के रुख से संघ नाखुश है, नाराज है? यह है हमारा आज का कड़क सवाल जिसका जवाब आपको देना है हमारे ऑनलाइन पोल्स पर। Facebook पर जाएं at the rate Zee Business online पर, वहां जाकर यस या नो में अपना जवाब आप दें, और Twitter हैंडल पर जाएं at the rate Zee Business पर और वहां पर आप अपना हां या ना में जवाब दे सकते हैं। दर्शकों की जो भी राय होगी हम अपने शो के आखिर में उसे शामिल करेंगे और न सिर्फ शामिल करेंगे बल्कि उस पर करेंगे विश्लेषण भी। ओके, रैपिड फायर राउंड हो गया, कड़क सवाल भी हो गया, अब बारी है डिबेट की और डिबेट को मैं ओपन कर रहा हूं अनिला सिंह आपसे। सबसे पहले आप हमें बताएं, हमारे दर्शकों को, पत्रकारों को, तमाम राजनीतिक हलके के लोगों को यह बड़ा कंफ्यूजन है कि RSS ने ऐसा बयान जो दिया है, ये दरअसल दिया, ये क्या BJP को राहत दी है या BJP पर प्रेशर बढ़ा दिया है? आप लोग कैसे देख रहे हैं इसे?
देखिए, भैया जी जोशी जी ने स्वयं स्पष्टीकरण दे दिया है कि किस प्रकार से जो विभिन्न मीडिया चैनल्स हैं उनकी बात को तोड़ मरोड़ कर पेश कर रहे हैं, तो इस पर मुझे उससे ज़्यादा कहने की आवश्यकता नहीं है।
हाँ।
और प्रोफेसर रागी आपके पैनल पर हैं, वो और इस बात को बहुत अच्छी तरीके से आपको समझा भी देंगे। देखिए, Bharatiya Janata पार्टी जो है वो सत्ता में है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी जो Bharatiya Janata पार्टी के शीर्ष नेतृत्व हैं, देश के प्रधानमंत्री हैं, अपना धर्म जानते हैं। भगवान श्री राम जो हैं वो परिभाषित करते हैं कि धर्म क्या होता है, और धर्म जब हम कहते हैं तो वो किसी पंथ से बंधा हुआ नहीं है। धर्म एक राजा का भी होता है, एक नौकर का भी होता है, पति का भी होता है, पुत्र का भी होता है। तो प्रधानमंत्री एक धर्म से बंधे हुए हैं, परंतु विडंबना यह है कि इस देश में बहुत सारे ऐसे राजनीतिक दल और संस्था और व्यक्ति हैं जो चाह कर भी बार बार ये चाहते हैं कि किस प्रकार से जो सनातन धर्म है उसको अपमानित किया जाए, हमारे देश की जो संस्कृति है उसको कैसे कुचला जाए। पहली बार पहली बार देश में इस प्रकार की इस प्रकार की सत्ता आई है जो सबका साथ सबका विकास करना चाहती है, उससे विचलित होकर सब इकट्ठे होकर प्रहार कर रहे हैं और इंस्टिगेट कर रहे हैं कि किस प्रकार से प्रधानमंत्री जी इंस्टिगेट हो जाएं और कोई ऐसा कदम उठा लें जिसके जिससे कि रामलला मंदिर का जो निर्माण है वो कच्चा पक्का तरीके से हो। परंतु प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी बहुत अच्छी तरीके से जानते हैं कि किस चीज़ को किस प्रकार से सुलझाना है और आगे बढ़ाना है।
ठीक है,
मुझे पूर्ण विश्वास है जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने कहा है और कदम उठाया है।
क्लैरिफिक, चलिए पहले पहले क्लैरिटी ले लेते हैं।
और ए, एक चीज़ और मैं बोल देती हूँ दीपक जी कि शुरू से रामलला मंदिर निर्माण के कार्य में BJP साथ रही है और सदैव साथ रहेगी।
मैं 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 अगले अगले राउंड में अनिला, अगले राउंड में, हाँ ठीक है, चलिए, क्योंकि क्लैरिटी पहले ले लेते हैं। शो की शुरुआत में क्लैरिटी हो जाए कि भैया जी जोशी का ये जो बयान है ये दरअसल इशारा किस ओर था, और इसके लिए प्रोफेसर रागी सबसे इंपॉर्टेंट यहां पर शख्स मौजूद हैं। प्रोफेसर संगीत रागी, आप ही बता दें कि भैया जी जोशी ने दरअसल बोला क्या और इसका मतलब क्या निकाला जाए। जो मतलब टीवी डिबेट्स में और मीडिया में निकल रहा है वो तो अलग अलग डायरेक्शन में जा रहा है, लेकिन आप सीधा RSS को कोट करते हुए बता दें कि इसको किस तरह से लिया जाए आखिर।
देखिए, इस इस उनके बयान में एक आशा है और आशा ये है कि ram mandir का निर्माण जल्दी शुरू होगा और जल्दी यदि अभी भी ram mandir के निर्माण की शुरुआत की जाती है तो सिर्फ एक सामान्य मंदिर बनाने की बात नहीं है, एक भव्य ram mandir बनाने की बात है जिसे पूरी दुनिया देखेगी कि राम का मंदिर कैसा है, राम का मंदिर कितना सुंदर है और कितना भव्य है। तो यदि इसकी शुरुआत आज से दो महीने बाद भी होती है, एक महीने बाद भी होती है, प्रक्रियाओं के पालन करते हुए भी होती है, तब भी कम से कम पाँच से छः साल लग जाएंगे। और उन्नीस सॉरी 2025 में पूर्ण कुंभ लगने वाला है। इसीलिए उन्होंने कहा, इसी संदर्भ में उन्होंने 2025 की बात की। तीसरी बात उन्होंने आ, आ, सोमनाथ का जिक्र करते हुए उन्होंने कहा कि जब वहां पर सोमनाथ का मंदिर का उद्धार हुआ था तो राष्ट्रपति महोदय ने, तत्कालीन राष्ट्रपति राजेंद्र बाबू ने कहा था कि भारत के पुनर्निर्माण की प्रक्रिया शुरू हुई है, एक नए भारत की रचना शुरू की हुई है। तब भारत विभाजन के पश्चात निकला था, बहुत सारे अंधा आंधी और झंझावातों से देश निकलते हुए अपने आप को स्वतंत्रता की उस मुहिम तक पहुंचा था। स्वाभाविक है कि ram mandir एक सामान्य आंदोलन नहीं है। ram mandir आंदोलन जो है भारतीयता का आंदोलन है। ram mandir एक सिर्फ मंदिर का नहीं है, माँ राम राम का मंदिर मुगलों से गुलामी के चिन्ह को हटा करके एक नए भारत का निर्माण की शिला वहां पर रखी जानी है।
ठीक है,
इसलिए उसी संदर्भ में उन्होंने कहा कि जैसे ही ram mandir का काम खत्म होता है, एक नए भारत का वहीं से उदय भी होगा।
ठीक है सर, ठीक है। निशांत वर्मा, आपके पास मैं आऊंगा। भैया जी जोशी का बयान एक तरफ था और आज एक और बयान आया जो कांग्रेस के बड़े लीडर माने जाते हैं, उत्तराखंड के पूर्व मुख्यमंत्री और पूर्व केंद्रीय मंत्री हरीश रावत का बयान आया कि साहब मंदिर निर्माण तो कांग्रेस ही करेगी, कांग्रेस की सरकार ही मंदिर निर्माण करेगी। आप इस पर प्रतिक्रिया दें, क्या कांग्रेस कोर्ट के अंदर कुछ और कहती है, उसका रुख कोर्ट के अंदर कुछ और होता है, कोर्ट के बाहर कुछ और रुख है, और जिस बयान से आपके बड़े बड़े नेता बचते रहे हैं वो अब हरीश रावत ने दे दिया है, तो क्या इसे यह माना जाए कि इस बार के चुनाव में कांग्रेस जो है अपने घोषणा पत्र में मंदिर का मुद्दा शामिल कर रही है?
देखिए, कांग्रेस क्या कहती है वो अपनी जगह, लेकिन मैं दो तीन बातें बहुत साफ कर दूं। पहली बात कि Bharatiya Janata पार्टी की 2019 में जो हार है वो निश्चित हो गई है भैया जी जोशी के बयान के बाद, क्योंकि 2024 के इलेक्शन के एक साल पश्चात 2025 में निर्माण होगा। ये इंडिकेशन है उनके अपने फॉलोअर्स के लिए, हिंदुओं के लिए नहीं, उनके अपने फॉलोअर्स के लिए कि किसी तरह हमारे साथ जुड़े रहें और इधर उधर गायब ना हो जाएं। क्योंकि आफ्टर ऑल 1982 में जब Bharatiya Janata पार्टी आई थी तो उसका प्राइमरी मुद्दा ram mandir था। आज भी प्राइमरी मुद्दा ram mandir है, चाहे वो विकास की बात कर लें जो कभी हुआ नहीं उनसे, चाहे सबका साथ की बात कर लें जो तो आप भूल जाइए। लेकिन याद रखिए कि कोर्ट के मैटर को तो खुद प्रधानमंत्री और राष्ट्रपति कोर्ट में जब मामला हो तो उससे दूर नहीं जा सकते। इसीलिए ना तो अध्यादेश की बात होगी और ना ही बिल की बात होगी ram mandir जी को लेकर के। तीसरी बात कि ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि जो सुप्रीम कोर्ट में मामला दर्ज है और जिसके ऊपर सुनवाई चल रही है अपील इलाहाबाद हाई कोर्ट के मामले में, उसमें कहीं भी ये आदेश नहीं मांगा गया है, प्लीडिंग नहीं की है कि भाई उसमें ऑर्डर कीजिए ram mandir. वो एक जमीन विवाद है जिसके निपटारे के बाद क्या होगा वो तब का तब देखा जाएगा। चौथी बात, अभी पिछले तीन चार महीनों से खासकर हम देखते आए हैं शिवसेना से लेके दूसरे लोग वहां जा जाके कि भाई किसी तरह बनाओ, किसी तरह बनाओ। ये Bharatiya Janata पार्टी को आईना दिखाने के लिए है, चाहे वो विश्व हिंदू परिषद हो, RSS हो, शिवसेना हो। और अब तो संत समाज भी वहां खड़ा होकर के, मैं कई चैनल्स पे डिबेट कर चुका हूं, आपके चैनल पे डिबेट कर चुका हूं कि भाई संत समाज भी नाराज है कि ये क्या।
ठीक है सर। हाँ।
अंतिम बात कांग्रेस को लेकर के, जब नरसिम्हा राव की सरकार थी तब एक फॉर्मूला पेश किया गया था जिसके अंदर एक चीज तो पक्का थी कि ram mandir बन जाता।
ठीक। हाँ।
उस दिन संसद से Bharatiya Janata पार्टी भाग गई थी। तो Bharatiya Janata पार्टी क्या करती है, सिर्फ गुमराह करती है, ये सबने देख लिया है।
ठीक। ठीक है सर, ठीक है। ठीक है विनोद बंसल जी, ठीक है विनोद बंसल जी, ठीक है सर, आपकी बात सुन ली मैंने, मैं मुझे रिएक्शन लेने हैं।
और माफ कीजिएगा, RSS या विश्व हिंदू परिषद ये हमारे हिंदू हिंदू के आखिरी बोलने वालों में से नहीं है।
हाँ प्रोफेसर संगीत, मैं आऊंगा सेकंड राउंड में आपके पास, लेकिन फिलहाल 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 विनोद बंसल जी के पास चलते हैं। विनोद बंसल, विश्व हिंदू परिषद RSS के इस बयान को किस तरह से देख रही है, क्योंकि प्रेशर माउंटिंग जो है वो आपकी तरफ से भी लगातार हो रही है, तो क्या अब यह माना जाए कि RSS वाकई में विश्व हिंदू परिषद की तरह ही अब BJP से नाराज है और उसे इस वे में नहीं तो दूसरे वे में प्रेशर के जरिए यह बताना चाहती है कि साहब मंदिर मुद्दे पर आइए, अब पांच साल हो गए, अब मंदिर मुद्दे पर लौट आइए।
दीपक जी, इसमें दो तीन बातें बड़ी गंभीर हैं।
हाँ।
आज जो भैया जी जोशी जी ने जो कहा है, उनकी बात को सुनकर के कई लोगों के पैरों तले जमीन खिसक गई है।
हम्म।
असल में क्या है कि अभी तक लोग हमसे पूछते थे कि अब मंदिर निर्माण की तारीख बताओ, तारीख बताओ, तारीख बताओ, कब से शुरू करोगे, कब शुरू कर रहे हो ये बताओ। आज भैया जी जोशी ने उसके एंड की तारीख बता दी, तो उनको लग रहा है यार कि ये क्या हुआ, हमने तो प्रारंभ की तारीख पूछी थी और उन्होंने अंत की तारीख भी बता दी, तो वो लोगों को पच नहीं रहा।
हम्म।
असल में वास्तविकता यह है कि अगले कुंभ से पूर्व जो है, उनका कहना था कि मंदिर का पूर्ण कलश जो होता है ना, जो मतलब टॉप ऑफ the temple, वो स्थापित हो जाएगा।
जी।
उस बात को सुनकर के लोगों के पैरों तले जमीन खिसक गई है। <clears throat> दूसरी बात, जो लोग ये कह रहे हैं कि नहीं हमारी सरकार आएगी तो हम मंदिर बनवाएंगे, तो क्या वही सरकार है? ये वही लोग कह रहे हैं ना दीपक जी, जो कि, कि राम के अस्तित्व को नकारते थे। कुछ लोग वो भी कह रहे हैं कि भाई जो राम भक्तों को मरवाते थे, तो उनको राम भक्तों को मारने में उनको अपने आप को गौरवान्वित महसूस करते थे। लेकिन देश की जनता इस बात को अच्छी तरह जानती है कि मंदिर निर्माण का काम उनके बस का रोग नहीं है। वास्तव में मंदिर का निर्माण किसी सरकार ने करना भी नहीं है। हम तो सरकारों से बार बार यही विनती कर रहे हैं कि भाई उस मंदिर निर्माण में आने वाली बाधाओं को दूर करे और जो कानूनी प्रक्रियाओं में जो अड़चन डाल रहे हैं लोग, उन अड़चनों को समाप्त करने का प्रयास करे।
ठीक।
मैं उन कांग्रेस के नेताओं को भी आह्वान करना चाहता हूं कि जो लोग कह रहे हैं कि 25 में हम मंदिर बनाएंगे, हमारी सरकार आएगी तो कांग्रेस मंदिर बनाएगी, मैं कहता हूं सरकार, इसका मतलब क्या मंदिर के आप भी वो आप क्या कमिटमेंट करना चाहते हो क्या?
ठीक है। हाँ।
सोमनाथ का मंदिर
ये लॉलीपॉप
ठीक।
किसने बनवाया था?
फेंकना चाह रहे हो क्या?
ठीक है सर।
अभी आखिरकार अभी क्यों नहीं कह रहे इस बात को कि भी अब
सोमनाथ का मंदिर किसने बनवाया था?
ठीक है सर,
वर्तमान सरकार अगर संसद में कानून लाती है तो हम उसका समर्थन करेंगे और
सोमनाथ का मंदिर किसने बनवाया था?
ठीक है सर, डॉक्टर तस्लीम, हाँ ठीक है सर, सेकंड राउंड में
मंदिर के निर्माण का मार्ग प्रशस्त करेंगे। उससे क्यों भाग जाते ये लोग?
विनोद जी, सोमनाथ का मंदिर किसने बनवाया था?
ठीक है, ठीक है सर, नहीं नहीं अभी नहीं, अभी नहीं सर, अभी एक्शन लेने दीजिए मुझे। डॉक्टर तस्लीम, डॉक्टर तस्लीम,
सोमनाथ का मंदिर किसने बनवाया था?
कांग्रेस ने नहीं बनवाया था, जवाहरलाल नेहरू ने सबसे बड़ा विरोध किया था।
डॉक्टर तस्लीम,
वो गलतफहमी मत रहना, वो क्रेडिट मत लेना, वो तो सिर्फ और सिर्फ पटेल सरदार पटेल
डॉक्टर तस्लीम, ठीक है सर,
किसने बनवाया था विनोद जी?
की हिम्मत थी, नहीं तो नेहरू जी का नेहरू जी का बस चलता तो मंदिर को तोड़वा भी देता दोबारा।
ठीक है डॉक्टर तस्लीम, डॉक्टर तस्लीम आप देख रहे हैं, डिबेट सुन भी रहे हैं, आप डिबेट सुन भी रहे हैं, आप दोनों पक्षों को सुन रहे हैं, दोनों पक्षों ने तैयारियाँ एक तरह से कर ली हैं।
भारत सरकार ने बनवाया था। जब तक ये कांग्रेस BJP बंद नहीं करेंगे ना।
अब तो गाय बगाए कांग्रेस भी सीधे सीधे ये कहने लगी है कि साहब मंदिर का मुद्दा अब हमारे हाथ में, चाहे वो पॉलिटिक्स के लिए हो, चाहे वो आ, किसी भी वजह से हो, लेकिन अब तो कांग्रेस भी मुखर होकर कहने लगी है कि साहब हम ही मंदिर बनाएँगे। और BJP तो कहती ही आई है, उसका ये स्टैंड भी रहा है। हालाँकि अब कोर्ट के मार्फत वो बनाएँगे, ये बात प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने साफ कही है, लेकिन स्टैंड बिल्कुल क्लियर है, दोनों तरफ का स्टैंड अब लगभग लगभग क्लियर है। ऐसे में मुस्लिम समाज, अब मुस्लिम समाज का रुख क्या होगा? क्योंकि पहले ये माना जाता था कि मुस्लिम समाज चाहे कोई भी पॉलिटिक्स रही हो, लेकिन कांग्रेस के साथ खड़ा रहेगा मंदिर निर्माण के मुद्दे पर, इस पूरे मसले के ऊपर। लेकिन अब दोनों पक्ष क्लियर हैं। अब मुस्लिम समाज का क्या स्टैंड है सर, क्या रुख है?
देखिए, आज जो बयान आया है एक अहम बयान है और कोई मामूली बयान नहीं है और किसी मामूली आदमी ने नहीं दिया है, और इससे बहुत सारी बातें निकल के सामने आती हैं, लोगों को समझना चाहिए।
हम्म
तीन चीजें इस बयान में बहुत खास हैं।
हम्म
एक तो ये कि तारीख 2025, ये इसका कोई क्या रेलिवेंस है, इसे समझे जाने की जरूरत है।
हम्म
दूसरा ये कि पहली बार शायद RSS के किसी बड़े आदमी ने ये कहा कि कंसेंसस की जरूरत है, पहली बार ये बात RSS की तरफ से आई है। तीसरी एक जो बड़ी बात इसमें सामने आई कि ram mandir के मुद्दे को विकास की गति से जोड़ा गया है, इसका मैसेज लिया जाना चाहिए। इससे चार चीजें निकल सकती हैं। पहली चीज तो ये कि RSS बहुत क्लियरली ये बात महसूस कर चुका है और उसे इंडिकेट कर रहा है कि आइंदा जो इंतखाबात हैं, जो चुनाव है, उसमें ram mandir के इशू की कोई बहुत ज्यादा महत्व नहीं रह गया है। पिछले तीन रियासतों के इलेक्शन में जो नतीजा है, शायद उससे उन्होंने ये निष्कर्ष लिया है कि अब ram mandir को इशू नहीं होना चाहिए। तीसरे जो दूसरे जो संत समाज है, जो 31 जनवरी और पहली फरवरी को कुछ फैसले करने वाला है, वहीं पे खड़े होकर कुंभ में RSS चीफ ने शायद उनको भी एक इंडिकेटर दिया है कि कोई बहुत सख्त फैसले न करे, 2025 तक की बात टल रही है। तीसरी, BJP को बहुत क्लियर कर इंडिकेशन दिया है कि अब आपकी जरूरत नहीं रही, मंदिर बनाने का वादा आप पूरा नहीं कर सके, आप बाहर जाइए, दूसरे दल हैं जो सरकार बनाने की पोजीशन में, जिनके दरमियान में रह के सरकार बन सकती है।
ठीक है सर, ठीक,
चौथी बात यह कि जो गति की बात मैंने कही, प्रगति की गति, तो वो इसका साफ मतलब यह है कि वो इंडिकेट कर रहे हैं कि हिंदुस्तान की जो अगली सियासत है अगले पांच साल, वो बिल्कुल एक अनस्टेबल पॉलिटिक्स होने जा रही है और उस अनस्टेबल सिचुएशन के तहत वो मंदिर में कंसेंसस की तैयारी करने की कोशिश करेंगे।
हाँ। चलिए, एक फार साइडेड व्यू आपका रहा।
ये बात जहां तक मुस्लिम समाज का ताल्लुक है, मुस्लिम समाज बहुत पहले कह चुका कि हमको हमको सुप्रीम कोर्ट के फैसले का इंतजार है, वो आज भी है, वो वो वो, वो स्टैंड बदला नहीं है
इशकरण, इशकरण नहीं ठीक,
वो वो
और इसलिए हम कभी सड़क पे नहीं आए।
ठीक,
मसला यह है कि निर्मोही अखाड़ा और विश्व हिंदू
सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई नहीं होने देगा, फैसला
इशकरण जी
परिषद और सनातन धर्म और आर्य
आने नहीं देगा, उसके लिए मंदिर बनने नहीं
हाँ ठीक है
समाज का धर्म
देगा,
सर, क्रॉस क्वेश्चन सेकंड
अपने आप को
उसका तो
राउंड में, बस,
कैसे तय करेगा।
संकल्प है।
बस सेकंड राउंड में इशकरण, इशकरण का रिएक्शन ले लें। इशकरण, इशकरण, हाँ इशकरण,
दीपक जी, हम्म। दीपक जी, कांग्रेस तो जैसे मैंने आपको कहा आरक्षण में, जनरल कास्ट आरक्षण में भी पार्लियामेंट में कुछ और वोट करती थी, बाहर कुछ और बोलती थी। ram mandir केस में क्या हुआ, कपिल सिब्बल जी जो इनके वरिष्ठ मंत्री रहे हैं, उन्होंने कोर्ट में कहा था 2019 के बाद सुनवाई हो। तो कांग्रेस कोर्ट में तो जो कांग्रेस के एक्स मिनिस्टर्स हैं वो कोर्ट में तो डिले की बात करते हैं। आज उनके पूर्व मुख्यमंत्री ने कहा है कि मंदिर हम बनाएंगे, पर कांग्रेस की बात छोड़िए, यहाँ पे BJP का ओल्ड इशू है, ये मैनिफेस्टो में रहा है और अब ये BJP को डिसाइड करना है कि वो अपना जो मैनिफेस्टो का इशू है उसमें उनके पास संविधान के अंदर बहुत सारी विकल्प हैं, ऑर्डिनेंस भी विकल्प है, लॉ भी विकल्प है कि पार्लियामेंट में एक बिल प्रस्तुत कीजिए। हमारे देश में चार दिन में कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट हो गई थी, आइडिया से लेके प्रेसिडेंशियल नोटिफिकेशन तक चार पांच दिन में कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट हो गई थी। इसमें तो कोई संवैधानिक अमेंडमेंट भी नहीं चाहिए। तो BJP अगर चाहे तो ये बिल पास कर सकती है, उसमें कौन सी पार्टी सपोर्ट करती है, कौन सी पार्टी विरोध करती है, वो तो पार्लियामेंट के फ्लोर पे पता चल जाएगा।
नहीं कर सकते,
मैं तो चाहूंगा कि सारी पार्टी सपोर्ट करें और बिल आके ये ram mandir बना सकते हैं, पर ये BJP को देखना है कि वो ये रास्ता अपनाते हैं या ये रास्ता नहीं अपनाते हैं, क्योंकि विकल्प उनके पास हंड्रेड परसेंट है,
नहीं कर सकते, नहीं कर सकते। कहाँ थे आप लोग जब नरसिम्हा राव लाए थे?
ठीक,
लीगल विकल्प उनके पास हंड्रेड परसेंट है।
ठीक है। अनिला, क्या अब मैसेज बिल्कुल साफ हो चुका है? अनिला, क्या बिल्कुल मैसेज अब क्लियर है, क्लियर एंड लाउड है कि भैया अध्यादेश लाइए या बिल लेके आइए और ram mandir बनाइए? क्या अब मैसेज बिल्कुल क्लियर है? और अगर मैसेज क्लियर है तो फिर क्या एक्शन रहेगा BJP का?
दीपक जी, आपने एक कहानी ज़रूर सुनी होगी कि एक बंद कमरे में हाथी को खड़ा कर दिया गया और आंख पर पट्टी बांधकर कई लोगों को कमरे के अंदर कर दिया और पूछा गया कि बताओ कि क्या है, और सबने अलग-अलग अपना विश्लेषण दिया। तो आज यही हो रहा है। देखिए, ऐसा है भैया जी जोशी जी ने जो कहा उसको गलत तरीके से तोड़ मरोड़ कर अपनी अपनी तरीके से अपनी अपनी सुविधा अनुसार राजनीतिक दल, लोग और संस्थाएं जो हैं अलग-अलग जो मीडिया के प्लेटफॉर्म्स हैं उस पर बोल रही हैं। भैया जी जोशी जी ने बेहद स्पष्ट किया, और अगर आप सुनना चाहते हैं कि उनका मतलब क्या था तो दो तरीके का मतलब मेरे को समझ में आता है कि भगवान श्री राम रामलला का जो मंदिर है उसका निर्माण बहुत जल्द शुरू होगा और 2025 में पूरा हो जाएगा। एक मतलब ये है। और दूसरा दूसरा जो मुझे समझ में आता है, उनके मन में आ, कहीं ना कहीं वो एक पीड़ा थी कि क्यों सुप्रीम कोर्ट जो है बारंबार डेट इतनी क्यों लगाता चला गया है। तो वो जो पीड़ा है वो केवल उनके मन की नहीं है, वो मेरे और आपके मन की भी हो सकती है। ठीक है, हमारा काम, हमारे राजनीतिक दल अलग-अलग हो सकते हैं, कुछ भी हो सकता है, परंतु एक आ, मैं कहूँगी कि भगवान श्री राम को मानने वाले जितने भी हैं पूरे विश्व में, कोई ज़रूरी नहीं है सनातन धर्म के लोग ही हों, अलग-अलग धर्म के लोग भी हो सकते हैं, वो पीड़ा है।
ठीक, प्रोफेसर संगीत, हाँ प्रोफेसर संगीत, ये RSS की पीड़ा है या BJP से नाराजगी है सर?
परंतु जो मैसेज था, मैसेज ये है कि भव्य मंदिर का निर्माण शीघ्र शुरू होगा।
सर जैसा अनिला कह रही हैं प्रोफेसर संगीत, जैसा अनिला जैसा अनिला कह रही हैं कि ये RSS की पीड़ा है, ये RSS की पीड़ा है या BJP से नाराजगी है सर?
कैसे होगा, कब होगा, उसके ऊपर टीका टिप्पणी अभी करना आवश्यक नहीं है।
देखिए, मैं इसका विश्लेषण इस रूप में करता हूं कि मंदिर निर्माण का संकल्प हिंदू समाज का संकल्प है।
गाया जा रहा है।
हिंदू समाज के संकल्प को संतों ने अपने अपने हाथ में लिया है। राम जन्मभूमि न्यास संतों की संस्था है, उसी उसी न्यास को मंदिर बनाना है। संघ संघ ने यह तय कर रखा है कि संत समाज जो कुछ भी तय करेंगे, संघ पूरी निष्ठा और पूरे संकल्प के साथ खड़ा रहेगी। आप उम्मीद कीजिए कि जो धर्म संसद प्रयाग में होने वाला है वो ऐतिहासिक होगा और वहां से ram mandir का रास्ता बिल्कुल निकलेगा। संघ किसी से न नाराज है, न संघ को किसी से ईर्ष्याबोध है। संघ तो एक एक ऐसी संस्था है।
लेकिन सर प्रधानमंत्री कह चुके हैं ना सर, लेकिन जो प्रधानमंत्री कह चुके हैं, हाँ, लेकिन जब प्रधानमंत्री कह चुके हैं, हम डिबेट इसी बात पे है ना सर कि फैसला फैसला धर्म संसद से आएगा या अदालत से आएगा?
सुन लीजिए, देखिए एक बात में दीपक जी, दीपक जी, दीपक दीपक जी, दीपक जी, अदालत यह नहीं तय करेगी कि राम का
जी जी
पे धर्म संसद कोई कोई स्टैट्यूटरी बॉडी तो है नहीं, कोई लीगल बॉडी तो है नहीं।
मंदिर वहां बनना चाहिए या नहीं बनना चाहिए। दुनिया की कोई ताकत वहां से, दुनिया की कोई ताकत, मैं जिम्मेदारी के साथ कह रहा हूं,
धर्म धर्म संसद की धर्म संसद की अथॉरिटी क्या है कि इतने बड़े इशू पे धर्म
प्रोफेसर तस्लीन सुन लीजिए ना,
दुनिया की कोई ताकत और कोई भी
संसद ये कहे कि हम फैसला करेंगे?
प्रोफेसर तस्लीन अभी अभी सुन लीजिए,
संस्था जहां आज रामलला विराजमान है
तो नहीं नहीं, ख्वाब सच्चाई
प्रोफेसर रागी को सुन लेते हैं, उसके बाद आप कह लीजिएगा अपनी बात।
वहां से हट नहीं सकते। और देखिए, दुनिया की कोई दुनिया की कोई ताकत, कोई
प्रोफेसर रागी को सुन लेते हैं अभी।
चाहते हैं क्या?
संस्था रामलला जहां विराजमान है वहां से हट नहीं सकते। और Ayodhya की जो परिधि है उसमें किसी मस्जिद का निर्माण नहीं हो सकता। और तीसरी बात, हिंदू समाज सिर्फ Ayodhya नहीं, काशी और मथुरा के लिए भी कृत संकल्प है कि उन दोनों हमारे राष्ट्र के चेतना के वो भी अधिष्ठान है, उनको भी मुक्त करा करके गुलामी की मानसिकता को हमेशा के लिए हटाएंगे।
और इसके बाद आप आप प्रगति की बात भी कर रहे हैं, आप प्रगति से भी जोड़ रहे हैं।
यानी आ, आप संगीत संगीत रागी जी, आप हिंदू राष्ट्र का परिचय दे रहे हैं यहाँ पर बैठ के इस चैनल पे, बहुत साफ बता रहे हैं।
बिल्कुल राम, मैं मैं तस्लीम रहमानी जी मैं कह रहा हूं, राम ही राष्ट्र है और राष्ट्र ही राम है।
और, और हिंदू राष्ट्र का जो परिचय पिछले पांच साल में संगीत रागी जी पांच साल में जो हिंदू राष्ट्र का परिचय हुआ है वो वो
यदि राम नहीं रहे तो ये राष्ट्र का अस्तित्व नहीं है। इसलिए मैं ये जोर देकर के कह रहा हूं
एक एक करके सर, एक एक करके, एक एक करके सर।
जंगल राज के तौर पे दिया है आप लोगों ने। आप लोगों ने यह परिचय दिया है कि हिंदू राष्ट्र होगा तो मॉब लिंचिंग होगी।
सर, सर तस, तस्लीम रहमानी जी, तस्लीम रहमानी जी, इसी दे इसी देश की उसी उसी राम के देश का, उसी राम के देश का ये धैर्य है, उसी राम के देश का ये धैर्य है।
आपने परिचय दिया है कि गाय जो है राम भक्त काटेंगे और पुलिस वालों को कत्ल किया जाएगा। आपने जो परिचय दिया है वो परिचय ये है कि हिंदुस्तान में हिंदुस्तान में कानून का राज नहीं चल सकता। आप, आप रामचंद्र जी को अपमानित कर रहे हैं, आप हिंदू सनातन सनातनी हिंदू को, आप सनातनी हिंदू को अपमानित कर रहे हैं।
हिंदुओं का ये बहुलता हुआ, बहुलता हिंदू बहुल होने का ये है। हिंदू बहुल, यदि ये इस्लाम के प्रतीक, यदि कोई इस्लामिक देश में ऐसे प्रतीक किसी और धर्मों के होते तो
आप हिंदुओं की इस ठेकेदारी को आप इस अगले, अगले पचास दिन में, अगले पचास दिन
ठीक है,
आप इसे कब का
में आपको मालूम हो
ठीक है,
तोड़ करके बाहर
जाएगा कि ये
विनोद बंसल,
फेंक दिए होते।
भारत,
विनोद
ये
ये भारत
बंसल,
हिंदुओं की सहनशीलता
सबका भारत है
ठीक है सर,
का ही परिचय है तस्लीम
और आप, आपकी
ठीक है सर, विनोद बंसल,
रहमानी जी।
विचारधारा इसमें नहीं चल सकती।
हिंदुओं की और परीक्षा कोई भी संस्था न करे, कोई
अगले पचास दिन में आपको भारत बता देगा,
विनोद बंसल,
भी सरकार नहीं करे।
पूरा भारत बताएगा आपको।
विनोद बंसल, हमें थोड़ा बताएं धर्म संसद से क्या संदेश जाने वाला है BJP को, और क्या ये संदेश, देखिए सत्ता अपनी जगह है, धार्मिक संस्थाएं, सामाजिक सांस्कृतिक संस्थाओं का अपना अलग काम है और सत्ता में रहने वाले लोगों का अपना काम है, लेकिन लेकिन
सत्ता का इशू है, सत्ता का ही सारा इशू है। आस्था की आड़ में सत्ता, सत्ता अर्जित, अर्जित करनी है, इसके अलावा कोई इशू
ठीक नहीं, मैं मैं
इनको
रहा ही नहीं, कभी
मैं अभी
थोड़ा सा वॉल्यूम कम
भी नहीं रहा।
विनोद बंसल साहब से सवाल
करेंगे तो समझ
वरना ये, ये हिंदू
पूछ रहा हूं, नहीं
में आएगा ना जी।
विश्व, विश्व हिंदू परिषद
डॉक्टर तस्लीम, विनोद बंसल से पूछ लेता
ये मुझे लगता है तस्लीम
84 से पहले कहा थी।
हूं। विनोद,
ये, ये RSS, ये RSS जो आज इतना उग्र होके बोल रहा है, ये, ये 90 के पहले कहा था।
रहमानी जी को ये नहीं पता कि Zee Business पे बैठे हैं या किसी कचरा चैनल पे बैठे हैं। ये
प्रोफेसर तस्लीम सुन लीजिए,
इनको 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 आदत पड़ी हुई है वो इस्लामिक जिहादी चैनलों की।
ठीक ठीक है, विनोद बंसल,
नहीं नहीं, आ, आप तो हेलुसिनेशन में,
आप हमारी पीड़ा नहीं समझ रहे
विनोद बंसल,
मैं कम से कम जाग तो रहा
हैं।
नहीं डॉक्टर
आपके लिए वो सिर्फ एक जमीन
हूं, मैं जाग तो
तस्लीम मैं आऊंगा सर,
है,
रहा हूं, आप तो सो रहे हैं,
सर डॉक्टर तस्लीम आपके पास मैं आ रहा हूं,
हमारे लिए, हमारे
आप तो ख्वाब में,
उसके बाद मैं आ रहा हूं।
लिए,
आप तो सपने
डॉक्टर तस्लीम मैं आपके पास आ
हमारे लिए वो
देख रहे हैं
रहा हूं, आपको पूरा
अस्तित्व का मामला है।
और सपने भी डरावने देख रहे हैं।
मौका मिलेगा अपनी बात रखने का, एक मिनट सुन लीजिए पहले।
सपने भी आपके कोई अच्छे नहीं है, सारे डरावने ख्वाब देख भी रहे और देश को दिखा भी रहे
हाँ ठीक है, ठीक है, विनोद बंसल, विनोद बंसल, विनोद बंसल,
दीपक जी, दीपक जी, ये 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 जो जिहादी मानसिकता के लोग हैं ना, कई बार इनको ना राम की बात शोभा नहीं देती, इनको वो मतलब राम की बात इनको पचती नहीं है। सही बात ये है ना जी, ये भूल जाते हैं कभी कभी कि हम राम के देश में हैं या कहीं वो मक्का मदीना में कहीं घूम रहे हैं हम लोग। असल में क्या है कि इनके लिए मक्का मदीना जितना प्रिय है उससे ज्यादा हमारे लिए प्रभु राम का जन्मस्थान प्रिय है।
नहीं सर आप मेरे विषय पर आए, विषय पर, विषय पर आए सर, सर विषय पर आए।
लेकिन लेकिन एक बात, दूसरी बात ये देखिए, जहां धर्म संसद की बात आपने कही है, इकतीस तारीख को जो धर्म संसद प्रारंभ होने वाली है पूज्य संतों की इसी पावन भूमि पर, और संत तय करेंगे आखिरकार के अब तक क्या हुआ।
हाँ
आप उससे पहले जिस जिस दिन धर्म संसद है उससे एक दिन पहले ही माननीय सर्वोच्च न्यायालय में हियरिंग भी है। उस समय तक ये मामला साफ हो जाएगा कि आखिरकार क्या-क्या सुप्रीम कोर्ट कर सकता है या सुप्रीम कोर्ट की कहां तक आ, मतलब उनकी सोच है, या वो वो जो न्यायाधीश और जो जो वकील हैं, जो कांग्रेस प्रायोजित शाउटिंग ब्रिगेड है, वो आखिरकार कितना एक्टिवली उसको माननीय सर्वोच्च न्यायालय उनको सस्टेन कर पाता है।
ये मिसलीड क्यों करने को अलाउ करते हैं आप? विनोद बंसल, प्रोफेसर रागी, ये मिसलीड कर रहे हैं और आप अलाउ कर रहे हैं।
तो ये सब चीजों का एक बार अध्ययन मनन करने के बाद में पूज्य संत जो तय करेंगे, शब्द से हिंदू समाज उसके लिए पालन करने के लिए
हैं। आप तो धर्म, आप तो धर्म, आप तो आप तो संतों से फैसला लेना
सुप्रीम कोर्ट में
संकल्पित है।
चाहते हैं, आप सुप्रीम कोर्ट
अभी तो
हम लोग
से फैसला लेना कहाँ
ट्रांसलेशन की
देखिए ये ये जो ये जो
चाहते हैं?
बात शुरू हो गई है।
जिहादी
मुझे एक मिनट बात
ठीक,
आप
तत्व है ना, ये आपके डिबेट को
करने।
सुप्रीम कोर्ट का,
डिरेल करना
नहीं कोर्ट, कोर्ट की
आपको,
चाहते हैं
सुप्रीम कोर्ट में तो
आपको तो
बात आ रही है, नहीं
बार बार।
शोभनीय ही नहीं है आप सुप्रीम
इशकरण,
दीपक जी
कोर्ट का
नहीं नहीं नहीं,
दीपक जी अगर इसी
जिक्र करें।
नहीं नहीं इशकरण
तरह से बोलना है तो फिर हम।
सुप्रीम कोर्ट में तो अब ट्रांसलेशन की बातें शुरू हो
इशकरण हमें समझा सकते हैं जो
अगर आपको लगता है कि नहीं इसी
गई हैं।
सुप्रीम कोर्ट का
रियलिटी है।
तरह बोलना है तो ये
दीपक
अपमान किया है, आप सुप्रीम कोर्ट की बात
ऐसे
ईशकरण
दीपक जी,
ये ये जो
समझा
अगर बोलने का
बाबरवादी लोग हैं ना
सकते हैं अभी जो
मौका मिले
जी, जो
रियलिटी है।
आप
तो ये सारी गलत
हाँ ईशकरण,
तो सुप्रीम कोर्ट का
बातें मैं साफ कर दूं।
बाबरवादी लोग हैं, जो बाबर के
फैसला मानेंगे, सुप्रीम
ईशकरण,
साथ रहते हैं और बाबरी के साथ रहते हैं, हमेशा
कोर्ट का कहाँ मान रहे हैं आप?
दीपक जी, दीपक जी,
से ये इन्होंने न तो
ठीक है बंसल जी, ईशकरण, ईश
दीपक जी, सुप्रीम
राम को समझा,
नहीं नहीं, हम हम
कोर्ट में क्या
न ही देश को
बाबरवादी है,
दीपक जी,
समझा, न ही देश की
बंसल जी
बाबरवादी हैं,
संस्कृति
सुन लीजिए ना,
बिल्कुल बाबरवादी
को समझा, न ही
सुप्रीम कोर्ट में क्या
हैं।
देश की
ये
रियलिटी है फिलहाल
विरासत को समझा,
दीपक जी,
तो आतंकवादी
वो हमें कोई
न ही न ये ये जो हमेशा से,
है।
दीपक जी,
ये हमेशा से आतंकवादियों का साथ साथ देते रहे हैं लोग।
ठीक,
दीपक जी,
ये वही जिहादी गतिविधियों में शामिल रहते हैं।
ठीक है, ठीक है, हाँ
ये वो लोग हैं
दीपक जी,
ईशकरण, ईशकरण,
जो कि
तो आप आपके
ईशकरण, ईशकरण,
इस्लाम के नाम पर आतंकवादी
विनोद बंसल जी,
आपकी
संगठनों को
निशांत मैं इसके बाद आपके पास आऊंगा।
आपकी पार्टी आपके
सहयोग करते हैं लोग,
क्या आप बेकार की
लोगों के ऊपर तो
निशांत,
और ये ये
दीपक
निशांत
बातें कर रहे
जी,
बार बार
हैं?
मैं इसके बाद आपके पास आऊंगा।
एक
विवेक को डीरेल करने की
ईशकरण,
मिनट, दीपक जी, सुप्रीम कोर्ट
कोशिश करते हैं,
कहां का कहां ले जा रहे हैं
की बात, दीपक
विषय विषय को
Deepak ji?
Ji,
विषय को विषय से विषयांतर
You have to stop mister Vinod
Deepak जी,
करने के लिए इनका हमेशा से
Bansal, ये बेकार की बातें कर रहे हैं।
दीपक जी,
मोटो रहता है।
ठीक है, ठीक है, निशांत मैं आपके पास आऊंगा।
सुप्रीम,
ईशकरण, ईशकरण, अभी कोर्ट का मसला है ना,
बंसल साहब, आप
विषय पे बोलने को कुछ है ही नहीं।
ठीक है, यहां पे कोर्ट की बात हुई तो मुझे लगता है कि हाँ,
दीपक जी, हाँ दीपक जी, सुप्रीम कोर्ट का, सुप्रीम कोर्ट का एक मिनट, हम सुप्रीम कोर्ट में अब क्या होना है उस पर भी बात कर लेंगे, क्योंकि एक दिन पहले हो रहा है।
हाँ,
सुप्रीम कोर्ट में अब पिछली हियरिंग पे पहली बात तो ये हुई है सुप्रीम कोर्ट में कि अब ये कॉन्स्टिट्यूशन बेंच बिठा दिया गया है, तो इशू बड़ा हो गया है। अब ये सिर्फ अपील का इशू नहीं रहा, एक कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच बैठने के साथ बहुत सारे पहलू और अब इसमें देखे जाएंगे, क्योंकि एक नॉर्मल अपील के लिए आपको पांच जजेस की पीठ नहीं बिठानी पड़ती है। और ये स्पेसिफिक डिमांड दीपक मिश्रा जी की बेंच ने रिजेक्ट भी की थी, पर कोर्ट ने अब पांच जज बिठा दिए हैं, तो कुछ संवैधानिक इश्यूज भी इसमें अब उठाए जा सकते हैं, एक नॉर्मल अपील नहीं रही है।
हम्म,
दूसरी जो ये पीठ बनाई है, ये अभी तक जो पहले बनी थी पांचों future chief justice of India की बनाई है, तो एक बहुत सीनियर पीठ बनाई है जिसमें मुझे लगता है इन डेप्थ इश्यूज में जाया जाएगा।
हम्म,
दूसरी बात, बट यहाँ पे ये बात माननी पड़ेगी कि अब लग नहीं रहा कि सुप्रीम कोर्ट का फैसला कोई बहुत जल्दी आने वाला है, क्योंकि वापस से अब ट्रांसलेशन की बातें
हम्म,
हम्म
शुरू हो गई हैं। जो पिछले बेंच ने कह दिया था कि ट्रांसलेशन की जरूरत नहीं है, जिस पार्टी को जरूरत है वो ट्रांसलेट करके अपने आप ले आए, दूसरी पार्टी अगर अपोज करेगी तो देखी जाएगी।
हम्म,
तो अब लग नहीं रहा कि थर्टी फर्स्ट को कुछ बहुत ज्यादा होना है, क्योंकि अभी तो रजिस्ट्री को रिकॉर्ड चेक करने हैं, बक्से देखने हैं, ट्रांसलेट हुआ है नहीं हुआ।
ट्वेंटी नाइन
तो रास्ता अगर ram mandir का 2019 से पहले बनना है तो वो तो सरकार को ही कदम लेना पड़ेगा, जाए नोटिफिकेशन, जाए लॉ, जाए अपनी एग्जीक्यूटिव पावर यूज करे। तो अगर संवैधानिक ढांचे के अंदर सरकार, और संवैधानिक ढांचे में कोर्ट का रास्ता भी है और सरकार के पास भी शक्ति है, तो कोर्ट का रास्ता इस समय अब जो परिस्थिति बन गई है, लग नहीं रहा कि कोर्ट इस समय बहुत जल्दी ये फैसला ले पाएगी, क्योंकि सुनवाई के बाद रिजर्व होगा।
बिल्कुल
अभी तो बेंच का भी फैसला दोबारा से होगा, क्योंकि एक जज ने अपने आप को रिक्यूज कर लिया है।
हम्म, ठीक है।
तो रियलिस्टिकली अगर हम देखें, लग नहीं रहा कोर्ट से बहुत जल्दी में ये फैसला आने वाला है। आपको ये फैसला अगर जल्दी में लेना है तो वो सरकार के थ्रू संवैधानिक जो शक्ति है ऑर्डिनेंस की या पार्लियामेंट में बिल की या एग्जीक्यूटिव पावर की, उसके थ्रू ही करना पड़ेगा आपको, अगर आपको शीघ्र बनाना है तो।
आ ही नहीं सकता।
तस्लीम साहब, तस्लीम साहब, तस, तस्लीम साहब, निशांत, निशांत मैं आऊंगा आपके पास। तस्लीम साहब से मैं क्विक रिएक्शन ले लेता हूं। तस्लीम साहब, क्योंकि अब लग रहा है कि अध्यादेश ही एकमात्र रास्ता है।
नहीं, ये बात देखिए, ये बात तो सही है कि 2019 में
नहीं सुनिए ना, सवाल तो सुन लीजिए सर, सर सवाल तो सुन लीजिए। अब ये लग रहा है कि जिस तरह से हम देख रहे हैं, हाँ आप,
नहीं नहीं वो भी रास्ता नहीं है। देखिए, 2019 के इलेक्शन से 2019 के इलेक्शन से इसे आप कनेक्ट करेंगे तो इसका कोई हल नहीं है।
ये सुनते नहीं है, वन वे ट्रैफिक है।
नहीं नहीं, मैं मैं कह रहा हूं अध्यादेश की सूरत में, अध्यादेश की सूरत में।
मैंने बहुत पहले भी कहा है, मैं फिर कह रहा हूं और बार बार कहूंगा कि अगर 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 राजनीति से इसको अलग कर दें, अगर राजनीति से अलग कर दें तो इसमें बातचीत के इम्कानात बहुत अच्छे अभी भी मौजूद हैं। अगर किसी बाइज्जत तरीके से, बावकार तरीके से, इंसाफ की बुनियादों पे दोनों पक्षों के बीच बात करने के लिए कोई मेडिएशन हो तो ram mandir उसी जगह पर बनाया जा सकता है, मस्जिद और मंदिर कोएग्जिस्ट कर सकते हैं। लेकिन आगे विश्व हिंदू परिषद जैसे लोग उसे होने नहीं दे रहे। असल रुकावट यही लोग हैं उसके रास्ते में जो अटके हुए हैं, जो ये भाषा प्रयोग करते हैं, जिस अंदाज के ये मसल पावर दिखाते हैं।
कोर्ट का वकील तो वो कहता है कि 2019 से
मंत्री ये कहते हैं कि ताकत के बल पे मस्जिद तोड़ी है, ताकत के बल पे मंदिर बनाएंगे, तो वो, वो ये ये रुकावटें हैं। अदरवाइज इसका एमिकेबल सॉल्यूशन पहले भी मौजूद था, अब भी मौजूद है, लेकिन ये होने नहीं देंगे तो फिर कोर्ट का इंतजार होगा। कोर्ट का इंतजार पांच साल होगा, वो आज भैया जी जोशी साहब ने बता दिया इन लोगों को।
ठीक है निशांत, ठीक है निशांत, निशांत मुझे ये बताइए कि अब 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 रुक,
ये जब तक इलेक्शन के मैनिफेस्टो से हटेगा नहीं BJP के, Ram मंदिर नहीं बन सकता, मैं पूरे यकीन से कह रहा हूं।
हाँ ठीक है, ठीक है, ठीक है निशांत, निशांत मुझे ये समझाइए, मुझे समझाइए, सबका पक्ष यहां पर क्लियर है, RSS का क्लियर है पक्ष, मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड का पक्ष बिल्कुल क्लियर है, विश्व हिंदू परिषद और तमाम जो दूसरे संगठन हैं, हिंदूवादी संगठन आप कहिए या सांस्कृतिक संगठन जो है, उनका पक्ष एकदम क्लियर है।
आप जरा
लेकिन पक्ष अगर किसी का क्लियर नहीं है, स्टैंड अगर क्लियर नहीं है, तो वो है कांग्रेस का। ये बताइए कि इस इन चुनावों में आखिर कांग्रेस,
दीपक जी, दीपक जी,
मैं
हाँ
देश के कौन से ऐसे महत्वपूर्ण निर्णय है जिस पर कांग्रेस जो है उसकी उसकी जो पोजीशन है वो क्लियर रही है?
हाँ, मैं मैं मैं
शायद मेरा
कौन सा ऐसा बिंदु है
प्रोफेसर निशांत
नाम निशांत है,
जिस पर कांग्रेस की राय जो है वो स्पष्ट रही
जी से, निशांत जी से मेरा सवाल था,
शायद मेरा नाम
है?
प्रोफेसर संगीत निशांत जी से मेरा
निशांत है।
देश के किसी मुद्दे पर कांग्रेस की
सवाल है।
मुझे नहीं पता था पैनल पे कितने निशांत बैठे हैं, क्योंकि
राय कभी स्पष्ट नहीं रही है।
निशांत जी, निशांत जी, ठीक है, ठीक है निशांत जी, हाँ निशांत जी स्टैंड बताइए।
यही लोग बातें करते हैं और देश को कटु सत्य जानने की परमिशन नहीं देते। Please allow me one minute, मैं पूरे साठ सेकंड लूंगा और
वाह,
ठीक है,
आशा करता हूं कि कटु सत्य सुन के कोई बीच में नहीं बोलेगा।
कांग्रेस कटु तो है लेकिन सत्य नहीं है, बस
यह बहुत जरूरी है
ठीक है, सब सुनेंगे आपको,
यही ध्यान रखना।
जानना कि हिंदुस्तान,
ठीक है सुनेंगे, बाकी लोग सुने, निशांत जी को बोलने दीजिए, फिर आप लोगों का रिएक्शन लूंगा।
अपने दोस्त तस्लीम तस्लीम रहमानी को
देखिए अभी आज पैनल पे बातें सुनकर के
बंसल
समझाइए, वो बीच में ना बोला।
ये लग रहा,
ठीक, ठीक है, ठीक है, ठीक है निशांत, निशांत,
सबसे ज्यादा बीच में आपके ही दोस्त बोल रहे हैं वो।
पैनल पे वीएचपी,
निशांत,
पैनल पे RSS और वीएचपी के लोगों को देख के ये लग रहा है कि वो वकालत कर रहे हैं और वकील साहब को देख के लग रहा है कि वो भक्तई कर रहे हैं। उसका कारण बताता हूं कि मैं तो ईश्वरन जी से ये जानना चाह रहा था कि वो मैं बताना पड़ रहा है अब, भारत के कानून के अंदर, संविधान के अंदर किसी भी रिलीजियस प्लेस को तोड़ना अलाउड नहीं है, रीलोकेशन अलाउड है। लेकिन अनफॉर्चुनेटली बाबरी मस्जिद को जिस तरीके से ढाया गया, उसके क्रिमिनल केसेस चल रहे हैं। कल्याण सिंह जो गवर्नर साहब हैं से लेके एल के अडवाणी, उमा भारती में क्रिमिनल केस चल रहे हैं। इस बात से यह साबित होता है कि वहां पे क्रिमिनल काम हुआ था, क्योंकि केस चल रहे हैं और मोदी साहब ने खुद खुलवाए दोबारा। अब एक बात समझ लीजिए कि वहां पे बाबरी मस्जिद हो या ना हो, उसको तोड़ा गया, ये एक गुनाह है। उसको पहले खड़ा किया जाएगा, उसके बाद उसको रिलोकेट करने की लाइन
नहीं नहीं सर, कांग्रेस का स्टैंड बताइए ना
सरकार
संविधान दे सकती है। तब तक वीएचपी RSS पूरा करने दीजिए, तब तक वीएचपी RSS BJP जब तक इस देश के वोटर को गुमराह करने के लिए जो भी कहानी सुनाती रहे, जैसे अभी ईश्वरन जी ने कहा पांच बेंच की जज बन गई कॉन्स्टिट्यूशनल, तो मामला बड़ा हो गया।
नहीं नहीं, विषयांतर हो रहा है सर।
मामला वही है, बेंच बड़ी हो गई है,
कब मस्जिद थी वो?
नहीं नहीं
लेकिन याद रखें वो एक जमीन विवाद है।
नहीं नहीं, नहीं विषयांतर
जब तक ये जो बार बार कहते हैं कि रामलला विराजमान है, मेरे बात
नहीं, उसका पहलू बदल जाता है एक नॉर्मल।
विषयांतर हो रहा है।
करने दीजिए, देखिए बीच में मत काटिए।
नहीं नहीं, आप विषयांतर हो रहे हैं सर।
रामलला, मेरे रामलला वहां विराजमान है, उनको कोई हटा नहीं सकता, लेकिन अगर मान लीजिए फोर्सफुली वो हटाए जाते हैं तो वापस रखे जाएंगे कि नहीं, ये हमारा संविधान कहता है। उसी तरीके से अगर वहां रिलीजियस प्लेस को तोड़ा गया है और जिसके लिए क्रिमिनल केसेस चल रहे हैं आपके ही नेताओं पे, पहले उसको खड़ा किया जाए, फिर ये जो एमिकेबल सोल्यूशन तस्लीम भाई और दूसरे कह रहे हैं कि आ सकता है, तो मे बी मे बी उसको रिलोकेट करके वहां मंदिर या वहां पे ट्राइफिकेशन जो इलाहाबाद हाईकोर्ट ने कहा, शायद ये एक बात आ जाए।
और आप तो आ, आ, आपने तो कहा कि कोर्ट के बाहर
लेकिन देश को
और
समझौता मुमकिन ही
गुमराह करना बंद
बस नहीं होगा,
नहीं है।
करें।
याद रखना।
वहां पे Ram
आपने तो रैपिड फायर राउंड में कहा,
मुझे जवाब, मुझे जवाब
मंदिर तब तक नहीं
आपने तो रैपिड फायर राउंड
दे,
बन सकता जब तक बाबरी को
में खुद कहा, आपने
मुझे इस बात का जवाब देने
रिलोकेट ना किया जाए।
रैपिड फायर राउंड में खुद कहा कि
दीजिएगा।
विनोद बंसल जी,
समझौता मुमकिन नहीं है कोर्ट के
दीपक जी
ये आपकी जो आदत
बाहर।
मुझे जवाब देने दीजिएगा इस बात का।
है बाबर और ये वो करने की, मेरे साथ नहीं।
नहीं नहीं, आपने खुद रैपिड फायर राउंड में कहा कि कोर्ट के बाहर समझौता मुमकिन नहीं है। आप किस एमिकेबल सॉल्यूशन की बात करने पे?
दीपक जी मुझे जवाब देने दीजिएगा इस बात का।
हाँ,
मैं कह रहा हूं, मैंने कहा तस्लीम भाई ने जो एमिकेबल सोल्यूशन की बात करी वो मैंने अपने वाले में नहीं कहा,
निशांत जी,
नहीं
मुझे तो पता ही नहीं आएगा ये चीज,
इटली हट सकती है, सोनिया हट
नहीं, ठीक ठीक है
एमिकेबल तो हो ही नहीं सकता।
सकती है, राहुल हट सकते हैं, राम जन्मभूमि पर बना हुआ मंदिर नहीं हट सकता।
प्रोफेसर रागी, प्रो, प्रोफेसर रागी, प्रोफेसर रागी को सुन लेते हैं। प्रोफेसर रागी,
दुनिया की कोई
मेरे पे पर्सनल
ठीक है,
ताकत उसको हिला नहीं
अटैक करने से कोई
ठीक है
सकती, याद रखना।
फायदा नहीं है जनाब, जो कानूनी और
सर, प्रोफेसर रागी को सुन लेते हैं।
पीवी नरसिम्हा राव सरकार ने सुप्रीम कोर्ट में एफिडेविट पे क्या बात
संवैधानिक चीज है उसको दिमाग में बिठाएं। मेरे पे
क्या
बोली थी?
पर्सनल अटैक करके क्या मिलेगा?
कानून है?
नरसिंह,
वोट भी नहीं मिलेंगे।
आप उसका ढांचे को मंदिर मस्जिद बता रहे हो आप।
आप सुप्रीम
कल के बाहर क्यों नहीं आते?
आज शर्म आनी चाहिए कांग्रेस को।
कोर्ट में क्या एफिडेविट डला हुआ,
जाइए जाइए,
या तो
पहले वो एफिडेविट पढ़ के आइए।
पहली तारीख को जाके मंदिर
ठीक है,
तो हाँ, कांग्रेस
बनाइए, ये आपके पास सारे पत्थर
बंसल जी, बंसल जी,
आप सुप्रीम कोर्ट
वगैरह तैयार है।
क्या है,
बंसल जी, प्रोफेसर रागी को
में जो
काहे कोई
क्या
एफिडेविट डले
सुन लेते हैं।
गलत
हैं सरकार
स्टूडियो में बैठ के बोलते
बंसल जी,
के
हो कोई
बता रहे हैं
प्रोफेसर
वो पढ़िए।
ताकत
वहां पे सुप्रीम
रागी को सुन लेते हैं, प्रोफेसर
कोई ताकत।
कोर्ट में उसमें उसको?
रागी को सुन लेते हैं।
अरे नकाबपोश
अरे आपके कहने से नैरेटिव थोड़ा ना बदलेगा विनोद जी, ये बातें किसी
नहीं नहीं, निशांत बंसल जी, निशांत जी, बंसल जी, निशांत जी, बंसल जी,
सुप्रीम कोर्ट में जो
और से करा करिए, मेरे
नहीं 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 नहीं, ऐसे डिबेट
एफिडेविट डले हैं ना, पहले
साथ गलत तरीके
नहीं हो पाएगी सर, नहीं
आप वो पढ़ के आइए।
से नहीं, सीधी जो कानूनी बात है।
ऐसे डिबेट नहीं हो पाएगी। प्रोफेसर रागी को बोलने दीजिए, वो सुन रहे थे सबकी बात। प्रोफेसर रागी आप बोलिए, प्रोफेसर रागी।
देखिए, देखिए, देखिए दीपक जी, कोर्ट के बाहर समझौता नहीं हो सकता। एक राय बनाने की बात जो है वो चंद्रशेखर जी के समय भी हुई थी। बाबरी मस्जिद एक्शन कमेटी ने ही ये कहा था, शहाबुद्दीन जी का ये स्टेटमेंट था कि यदि ये साबित हो जाता है कि वहां पर मस्जिद पहले था, विराजमान था, तो हम ये मामले से हट जाएंगे, लेकिन बाबरी मस्जिद के जो पैरोकार हैं वे इससे हट नहीं सकते हैं। ऐसा मैं इसलिए कहता हूं कि उन्होंने इसे बाबरी मस्जिद को इस्लाम की अस्मिता से जोड़ लिया है।
बाबर की अस्मिता, इस्लाम की अस्मिता और आज के मुसलमान की अस्मिता, ये तीनों मर्ज कर गई है। जिस दिन भारत के मुसलमान अपने आप को बाबरी और बाबरी इस्लाम से अपने आप को अलग कर लेंगे, इसका रास्ता खुल सकता था। लेकिन दुर्भाग्यवश इस देश के मुसलमान आज भी अपने को बाबरी, इस बाबरी और तस्लीम रहमानी तो जानते हैं, वो तो बाबर की जन्म शताब्दी तक मनाने के लिए कर रहे हैं।
नहीं नहीं, देखिए संगीत रागी जी तो अपनी बात पहले कह चुके हैं, उनके लिए मंदिर इशू नहीं है।
इसलिए नहीं नहीं नहीं
डॉक्टर तस्लीम, डॉक्टर तस्लीम क्विक रिएक्शन, डॉक्टर तस्लीम,
नहीं नहीं, आप जान, आप, आपने, आप,
नहीं नहीं नहीं
नहीं नहीं नहीं, डॉक्टर तस्लीम का क्विक रिएक्शन।
आपने जो है बहुत वाज़ेह कर दिया कि आप, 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 आपके जहन में मंदिर नहीं है।
तस्लीम रहमानी जी, तस्लीम रहमानी जी, आप इसीलिए क्या कारण है कि आप इस पर, क्या कारण है कि कोर्ट में आप कांग्रेस के तरह, आप और कांग्रेस दोनों पार्टियां मिलकर इस पर निर्णय नहीं चाहती हैं?
आपने कहा कि आप मंदिर के आड़ में इस भारत का कल्चर बदलना चाहते हैं। आप, आप अपने आप को शर्मिंदा महसूस करते हैं पिछले 800 साल की तारीख से।
क्या कारण है कि इसे आप टाल मटोल करना चाहती हैं?
आपने कहा है कि आप, आप मुगलों के इतिहास से शर्मिंदा हैं और आप उस इतिहास को मिटाना चाहते हैं।
क्योंकि आपके लिए वो कोई
ठीक है,
मंदिर
संवेदनशील मुद्दा है ही
ठीक है,
के जो
नहीं।
अब इतिहास में नहीं जाते हैं सर, अब
आप रामचंद्र,
आप सिर्फ अपने,
इतिहास में नहीं जाते हैं,
रामचंद्र जी के नाम से आस्था का
आप अपने सिर्फ, आप
लेट्स मूव फॉरवर्ड now.
पाखंड कर रहे हैं आप
अपने सिर्फ दर्द का लड़ाई
नहीं नहीं, अब अब इतिहास में नहीं
सबके सब
लड़ रहे हैं
सर, वो बहस, वो
आपने
कि हम हिंदुओं
वो वो बहस
बहुत क्लियर कह दिया बिल्कुल शुरू में।
की छाती पर चढ़ करके बाबरी की अस्मिता को जिंदा रखेंगे।
सर, उस पे बहस, उस पे बहस लाजमी है, उस पे, उस पे बहस लाजमी है, लेकिन किसी और दिन उस पे बहस करेंगे।
ये, यही आपकी लड़ाई है। ये हिंदू समाज को तय करना है कि वो कैसे इस लड़ाई को आपसे लड़ता है।
आज का हमारा विषय दूसरा है, आज का विषय दूसरा है हमारा, ठीक है, आज का विषय दूसरा है। और चलिए अब बारी है जनता के पक्ष जानने की, जनता क्या कहती है वो भी जानना बहुत जरूरी है। और जनता से हमने अपना कड़क सवाल पूछा था शो की शुरुआत में और अब उसके रिजल्ट्स हमारे पास आ चुके हैं, बड़े दिलचस्प रिजल्ट्स हैं। हमने पूछा था क्या ram mandir पर मोदी सरकार के रुख से संघ नाखुश है, संघ नाराज है? देखते हैं जनता ने क्या कहा है। और ये रहा रिजल्ट। 58% लोग कहते हैं हां संघ नाखुश है BJP से, और सिर्फ 42% लोग ये मानते हैं कि नहीं, संघ नाखुश नहीं है BJP से और BJP को अभी भी मौका है कि वो संघ की या संतों की। दिलचस्प ये रिजल्ट है और इसकी शुरुआत करते हैं अनिला सिंह से। अनिला सिंह, देश की जनता ये मानती है कि संघ आपसे नाराज है ram mandir के मुद्दे को लेकर।
देखिए, जनता जनार्दन होती है, अगर उन्होंने कोई बात कही है तो मैं उसके ऊपर कुछ टीका टिप्पणी नहीं करना चाहूंगी, परंतु RSS भी ये चीज समझती है या वो सारी संस्थाएं।
नहीं, आपको सीरियसली लेना होगा मैम, क्योंकि चुनावी साल है, चुनावी साल है मैम, आपको सीरियसली लेना होगा।
नहीं, मैं बिल्कुल, मैं नहीं, नहीं, तो मैं मैं आपको मजाक करती हुई दिखाई भी नहीं दे रही होंगी। आप कैसे सोच सकते हैं कि RSS जैसी संस्था के ऊपर मैं कोई टिप्पणी कर सकती हूँ?
नहीं, आपने कहा टीका टिप्पणी नहीं करूंगी, मैं कह रहा हूं कि आप, आपने कहा टीका टिप्पणी नहीं करेंगे।
मैं बिल्कुल नहीं करूंगी,
हाँ हाँ,
मैं बिल्कुल नहीं करूंगी, क्योंकि आर, देखिए RSS जैसी जो संस्थाएं हैं हमारे देश में, वो भारत की संस्कृति को बचाने के लिए दिन रात कार्य करती हैं। परंतु मैं यहाँ पर के, केवल और केवल दो बात यहाँ कहना चाहूंगी दीपक जी। पहली बात तो ये है कि अभी निशांत जी ने कहा मंदिर कहीं और बन सकता है, तो वहां पे रामलला की पूजा आज भी हो रही है निशांत जी, बिल्कुल भी नहीं बन सकता है। और जिस प्रकार से सोमनाथ मंदिर का भी विषय आया था और विनोद जी ने बिल्कुल सही कहा कि जवाहरलाल नेहरू जी ने एड़ी चोटी के जोर लगा लिए थे कि सोमनाथ मंदिर का निर्माण ना हो, परंतु जब मैं तो कहूँगी कि धन्य है पटेल, वल्लभ भाई पटेल जी, जिनकी वजह से वो मंदिर निर्माण हो गया। और अब भी जो मंदिर निर्माण होगा, मैं किसी नेता विशेष का नाम नहीं लूंगी, परंतु Bharatiya Janata पार्टी ही ही है जो उसका निर्माण करवाने में अपना पूरा पूरा सहयोग देगी, क्योंकि सत्ताधारी सरकार का ये कर्तव्य होता है कि जो भी फैसला आता है उसको पूरी तरीके से सिद्ध करने में और पूरा माहौल ठीक रखने में पूरी मदद करे।
ठीक।
और मैं केवल ये कहना चाहूँगी कि जो कांग्रेस है उसने क्या किया, जब सिखों ने आवाज़ उठाई उस सिखों के गर्दन काट दी, जब हिंदुओं ने आवाज़ उठाई हिंदुओं के गर्दन काट दी। तो क्या भारत के जो लोग हैं या जो राम भक्त हैं वो कांग्रेस पे विश्वास करेंगे या सपा बसपा पे करेंगे?
ठीक है, ठीक है, ठीक है निशांत, ठीक है मैम, इस पे हाँ हाँ निशांत, निशांत जी,
एंटोनियो अल्बिनो माइनो जो कि सोनिया गांधी जी का असली नाम है, उन्होंने अपनी सत्ता में केवल और केवल धर्मांतरण करवाने का पूरा अच्छा काम किया।
ठीक है निशांत जी, निशांत जी,
ये मैं नहीं, तथ्य बताते हैं।
ठीक है अनिला जी, ठीक है अनिल, निशांत जी, आपका रिएक्शन पब्लिक ओपिनियन पर।
खैर अनिला सिंह जी, अनिला सिंह जी की पीड़ा को मैं देख सकता हूं। मैं आपके पोल रिजल्ट्स को लेके एक बात कहूंगा।
हाँ।
पहली बात तो अनिला जी ने मुझे गलत कोट किया, मैंने Ram mandir कहीं और बन सकता है ऐसा नहीं कहा था। दूसरी बात, बहुत ध्यान से देखिए, आपके पोल रिजल्ट्स कहते हैं कि RSS BJP से नाराज है, इसका ट्रिकल डाउन होता है और नीचे जाता है उनके फॉलोअर्स का, और इसका सिर्फ एक ही मतलब है कि 2019 के इलेक्शन में Bharatiya Janata party and Modi out, इसका यही मतलब निकल के आता है।
तो क्या कांग्रेस को चुन के लेकर आएंगे या समाजवादी पार्टी को चुनकर लेकर आएंगे निशांत जी, या
जहां तक बची Ram mandir बनने की बात या बाबरी मस्जिद बनने की बात, कोर्ट फैसला करेगा।
नहीं नहीं, ये तय कर दिया।
बीएसपी को जो कि
ये तो आप,
अनिला
अपीसमेंट की
ये तो भैया
जी, जो भी आएगा वो पब्लिक डिसाइड करेगी, वोटर डिसाइड करेगा, ना आप डिसाइड करेंगी ना मैं डिसाइड करूंगा।
राजनीति करती है? नहीं नहीं, आप बताइए, या बताइए जो राम भक्त हैं ऐसे ऐसे राज या ममता बनर्जी को चुनकर लेकर आएंगे?
और फिर सीधी सी बात है कि ये वोटिंग रिजल्ट, अभी आपने कहा जनता जनार्दन है, इस रिजल्ट को देख के आपने जनता जनार्दन कहा, अब आप उन पे ही सवाल खड़ा करते हैं।
नहीं नहीं, आप बता दीजिए। चलिए, Bharatiya Janata पार्टी से तो राम भक्त नाराज हैं, तो ये जो राजनीतिक दल हैं इन्होंने बहुत सहयोग किया है राम भक्तों के साथ, केवल उनकी गर्दनें कटवाई हैं, उनके
तीन राज्यों में आपको, तीन राज्यों में BJP को कैसे उठा के बाहर फेंका है। पंजाब में आप हैं नहीं,
ठीक है, ओके ओके
ऊपर गोलियां चलवाई हैं,
छत्तीसगढ़ में है नहीं, मध्य
ओके, आगे बढ़ते हैं।
मुकदमा मुकदमों की
प्रदेश में है नहीं,
प्रोफेसर संगीत,
तारीखें आगे
राजस्थान में है नहीं,
प्रोफेसर संगीत,
बढ़वाई हैं।
कर्नाटक में है नहीं,
क्या आप जनता की इस बात से इत्तेफाक
ऐसे राजनीतिक
तमिलनाडु में है नहीं,
रखते हैं?
दल हैं, उनको
आप
केरला में है नहीं, पश्चिम बंगाल में है नहीं, बिहार में
वोट करेगी ये जनता।
बीइंग RSS विचारक,
आस्था भी हमारी
आप गायब हो जाएंगे।
क्या आप रखते हैं
मजबूत है और
आपको देखिए उड़ीसा
इत्तेफाक? क्या वाकई में
काम भी हमारे मजबूत है।
में आप हैं नहीं, जम्मू
ऐसा है?
निशांत जी,
कश्मीर में आप
क्या वाकई में ऐसा है
राहुल
हैं नहीं, आप
सर?
गांधी जी का सपना
देखिए
हैं कहां?
पूरा नहीं होने वाला।
दीपक जी, दे, दीपक
ठीक है
आप हैं
सोनिया गांधी
जी,
कहां?
अनिला जी, निशांत
ये
जीवन में
जी,
ये
मैंने तो रानी
अपने राहुल गांधी
अनिला जी, निशांत
खिला दी है।
ये
जी, अनिला
जी को प्रधानमंत्री।
आंकड़े सच को प्रतिबिंबित नहीं करते।
जी, निशांत जी, शांत हो जाएं, शांत हो जाइए। हाँ प्रोफेसर संगीत,
देखिए, देखिए दीपक जी, मैं भी आंकड़ों को जानता हूं। यदि चार चैनल पर ये आंकड़े आएंगे तो चार प्रकार के रिजल्ट आएंगे। ये, ये मामला इससे होता है कि किन लोगों ने वोट किया है, किन लोगों ने वोट नहीं किया है। क्योंकि मैं स्टैटिस्टिक्स को देखता हूं, इसको एम्पेरिकल स्टडी को देखता हूं, इसलिए इसके आधार पर मैं कोई जनमत का निष्कर्ष निकाल दूं, उपसंहार निकाल दूं, यह कहना मेरे लिए गलत होगा। मैं राजनीतिक विश्लेषक के तौर पर यही बात कह सकता हूं। एक बात का भरोसा जरूर रहिए, रखिए, हिंदू समाज अपना रास्ता तय कर लेगा, ये निश्चिंत मानिए।
ठीक है, आपकी बात से लग रहा है जो हमने शुरू में जो सवाल पूछा था, मुझे लग रहा है उसका एक तरह से हमें उत्तर मिल गया है कि RSS कम से कम रिलैक्स मोड में और कम से कम BJP को एक मौका जरूर दिया है, BJP से नाखुश नहीं है। आपकी बातों से फिलहाल अगर मैं इसका निष्कर्ष निकालूं तो यही है, न, नाराज नहीं है BJP से आप ना?
कतई नहीं दिया।
मेरा, मेरा, ये आपके निष्कर्ष है, मेरा निष्कर्ष है कि कुंभ से रास्ता ram mandir का निकलेगा।
नहीं नहीं, लीडरशिप, BJP की लीडरशिप को कबूल नहीं करेगी RSS फर्दर,
ठीक है, ठीक है, ठीक है। विनोद बंसल जी, विनोद बंसल जी, आप विश्व हिंदू परिषद क्या देखती है इसे? क्या वाकई में संघ नाराज है BJP से?
बिल्कुल नहीं। और मैं, मैं नहीं नहीं मैं, मैं एक बात इससे पहले कहना चाहता हूं, संगीत रागी जी को जवाब देना चाहता हूं।
मुझे लगता है ये संघ के प्रवक्ता ये बैठे हैं ना, ये, ये जो तस्लीम है नसरीन,
मैं नहीं, तस्लीम जी, मैं इसके बाद आपके पास ही आ रहा हूं। तस्लीम जी, इसके बाद आपके पास आ रहा हूं। विनोद बंसल को सुन लेते हैं पहले।
जब भी संघ की बात करो या कोई धर्म की बात करो तो तस्लीम जी को मिर्ची सी लग जाती है, पता नहीं क्या हो रहा है।
अच्छा आइए,
खैर चलो, आ, दीपक जी, बात
तस, तस्लीम, तस्लीम जी, आप, हम सुनने में आया है कि आप औरंगजेब की जन्म शताब्दी मनाने वाले हैं,
नहीं नहीं सर, इस पे ये विषयांतर हो रहा है
ये औरंगजेब
जो राम के ब-,
सर, ये विषयांतर सर सुनिए ना, अभी
अभी अपनी मिर्चों की फिक्र
ये तो
जनता के ओपिनियन पे ले
कीजिए आप,
बाबर की भी मना लेंगे,
लेते हैं। विनोद जी, विनोद जी, विनोद जी,
अभी
उसमें हल्दी खटाई
विनोद जी,
तो दाऊद इब्राहिम
सब पड़ा हुआ है।
विनोद जी, विनोद जी, विनोद जी, नहीं नहीं, मेरे, मेरे जनता का ओपिनियन पे आपका रिएक्शन।
की और उनकी भी मनाने वाले हैं ये। एनीवे खैर चलो उनको बात छोड़िए। मैं कह रहा हूं देखिए, देखिए ये कुंभ की पावन भूमि पर, पुण्य भूमि पर जो धर्म संसद होने वाली है, उस धर्म संसद से न्याय निकलेगा, धर्म का मार्ग निकलेगा, संतों की आह निकलेगी, संतों की आवाज निकलेगी।
देखिए कोई जवाब नहीं है इसलिए इधर उधर फिसल रहा है। काहे को टाइम वेस्ट करा रहे हैं दीपक जी? विनोद बंसल के पास कोई जवाब नहीं है।
और जो संतों की आवाज निकलेगी उस सब आवाज के साथ में संपूर्ण भारत एक साथ एकमत होकर के खड़ा होगा, जिसमें सारे राज्य सत्ता और सत्ताधारी लोग और सरकारें सारी सामूहिक होंगी। मेरे, मुझे उम्मीद है कि अगले महीने की पहली तारीख के दिन आपको एक निर्णायक मोड़ नजर आएगा, चाहे वो आ, आ, सुप्रीम कोर्ट के लिए हो
ठीक है, ठीक, डॉक्टर तस्लीम, ठीक,
पहली, पहली फरवरी को
या संसद के लिए हो,
ठीक है sir, डॉक्टर तस्लीम,
है ना।
सरकार के लिए हो, लेकिन जनता को क्लियर कट डायरेक्शन होगा कि आखिरकार आगे करना क्या है।
डॉक्टर तस्लीम, ठीक है
विश्व
छोटी सी एक लाइन की
बंसल जी,
हिंदू परिषद उनके
दरख्वास्त,
ठीक है बंसल जी।
शब्द से संकल्प की पूर्ति के लिए कृत संकल्पित है।
देखिए संगीत रागी जी ने इस प्रोग्राम के बिल्कुल शुरू में कहा था
एक छोटी सी लाइन कहना चाहता हूं।
कि वो ये मंदिर, मंदिर का इशू नहीं है, और हम ये बात बार बार कह रहे हैं कि ये, ये मंदिर का इशू है ही नहीं। वो इस मंदिर की आड़ में इस देश में हिंदू राष्ट्र की स्थापना करके जो 800 साल का मुगल काल है या मुस्लिम काल है, ये उससे शर्मिंदा रहे हैं, हमेशा एहसास कमतरी का शिकार है, और उससे निजात पाने के लिए एक मूवमेंट
पहले से ही है
नहीं नहीं
रामचंद्र जी के नाम पे इन्होंने
स्थापना, तो आप लोग
नहीं सर,
खड़ा कर दिया है।
कर रहे हो, कोई
मंदिर की आस्था
सुनिए ना
जिहादी राज्य की स्थापना,
नहीं है ये, ये मंदिर नहीं बनाना है, बल्कि पूरे
तस्लीम जी, तस्लीम जी, अभी अभी
निजाम
देश को,
अभी जो जो
मुस्तफा आप बनाना
और ये, ये
ओपिनियन है,
चाहते हो, आप लोग निजाम मुस्तफा मत बनाइए।
रागी जी ने कहा है, ये मैं नहीं कह रहा, रागी जी ने खुद कहा है।
नहीं, ये ये हम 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 कहीं और ले जा रहे हैं डिबेट को, हम नहीं नहीं, हम कहीं और ले जा रहे हैं।
हम लोग, हम लोग पहले से ये बात कहते आए थे कि ये आस्था की बात नहीं है।
आपका जो
आज, आज रागी जी ने इस बात
मेरा
षड्यंत्र है इसको
को
मेरा मैं, मैंने आपसे
दारुल इस्लाम
एक्सेप्ट भी कर लिया
पूछा, मैं
बनाने का, वो षड्यंत्र
कि ये जो सत्ता का खेल खेलते
पब्लिक ओपिनियन,
पूरा नहीं होने देंगे अब।
हैं मंदिर की आड़ में, उसके, उसका कारण यह है कि ये एक ऐसा उग्र हिंदू राष्ट्र बनाना चाहते हैं जिसमें
पब्लिक ओपिनियन पे आपका रिएक्शन पूछा है सर. डॉक्टर तस्लीम, डॉक्टर तस्लीम, डॉक्टर तस्लीम,
वो प्रश्न के उत्तर के अलावा सब कुछ बोलेंगे।
सेंसिबिलिटीज एंड सिविलाइजेशन का कोई रोल ही ना हो, जिसमें किताब कॉपी का कोई रोल ही ना हो, जिसमें कोई कॉन्स्टिट्यूशन ही ना हो, जिसमें जिसकी लाठी उसकी भैंस चले, जिसमें जंगल का
डॉक्टर तस्लीम, चलिए मेरे पास वक्त की कमी है, मुझे इशकरण के बाद चलना होगा, वक्त की कमी है सर। ठीक है डॉक्टर तस्लीम, ठीक है, ठीक है, आपका रिएक्शन मैंने ले लिया, ठीक है।
एक
इशकरण, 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 ठीक है सर,
राज हो, ये वो राज बनाना चाहते हैं। और फर्स्ट फरवरी के बाद ये उसका मुजाहरा करना चाहते हैं। बंसल दुबे जी
देखिए,
ठीक है तस्लीम, इशकरण,
यही बता रहे हैं।
देखिए यहाँ पे जरूर, अगर बोलना बंद करें तो मैं बोल लूं।
और ये, ये
हाँ हाँ,
यहाँ पे जनता खुश है, RSS जनता खुश है या नहीं है उसका फैसला तो तीन महीने में आ जाएगा। मेरे ख्याल से जनता खुश है और भाजपा वापस आ जाएगी। पर जरूरी बात यहाँ पे क्या है कि पीवी नरसिम्हा राव जी ने की सरकार ने, जो BJP सरकार नहीं थी, उन्होंने भी उस समय कोर्ट में ये एफिडेविट दिया था कि अगर एक्सकवेशन के बाद नीचे मंदिर मिला तो जमीन हिंदू पार्टीज को दे दी जाएगी। ये जो गवर्नमेंट का एफिडेविट है वो बाउंड है गवर्नमेंट, उससे उससे बाहर नहीं जा सकती। और जब एएसआई की रिपोर्ट आ चुकी है कि नीचे मंदिर मिला है तो वहां पे अब गवर्नमेंट ही अपनी रिपोर्ट एफिडेविट से बाउंड है और गवर्नमेंट को वो जमीन दे देनी चाहिए और वहां पे ram mandir बनना चाहिए। आगे जनता का क्या फैसला आता है इस पे, अगर ram mandir नहीं बना वो तो जनता डिसाइड करेगी और वो तीन महीने में फैसला आपके सामने होगा, हमारे सामने होगा और हम सबको जनता का फैसला मानना पड़ेगा।
ठीक, ओके, तो बड़ी पावर पावर पैक डिबेट रही और अब वक्त है, ठीक है निशांत जी, अब अब मुझे डिबेट को यहीं पर समाप्त करना होगा, समय की कमी है, वक्त की कमी है, लेकिन
गलत बोल रहे हैं, एएसआई की रिपोर्ट में मंदिर नहीं है।
आप पढ़िए एएसआई की रिपोर्ट, आप बिना पढ़े रिपोर्ट आ जाते हैं।
अब अब ठीक है सर, ओके ठीक है। तो कुल मिलाकर अब डिबेट का जो हमारा फॉर्मेट रहा है उसकी बारी है। हम डिबेट के आखिर में कम शब्दों में पुख्ता तौर पर अपनी बात कौन बेहतर तरीके से रख पाया, इस पर हम देते हैं डायलॉग ऑफ द डे और मैन ऑफ द मैच। और आइए अब देखते हैं आज डायलॉग ऑफ द डे और मैन ऑफ द मैच कौन है। सबसे पहले देखते हैं डायलॉग ऑफ द डे किसे गया है।
आज भैया जी जोशी ने उसके एंड की तारीख बता दी, तो उनको लग रहा है यार कि ये क्या हुआ, हमने तो प्रारंभ की तारीख पूछी थी और उन्होंने अंत की तारीख भी बता दी, तो वो लोगों को पच नहीं रहा असल में।
हम्म
वास्तविकता ये है कि अगले कुंभ से पूर्व जो है उनका कहना था कि मंदिर का पूर्ण कलश जो होता है ना, जो मतलब टॉप ऑफ दी temple, वो स्थापित हो जाएगा।
जी विनोद बंसल, बहुत बहुत बधाई आपको, डायलॉग ऑफ द डे गया है आपको। और अब देखते हैं मैन ऑफ द मैच कौन रहा।
हिंदू समाज के संकल्प को स-, आ, संतों ने अपने अपने हाथ में लिया है। राम जन्मभूमि न्यास संस्तो-, संतों की संस्था है, उसी स-, उसी न्यास को मंदिर बनाना है। संघ, संघ ने ये तय कर रखा है कि संत समाज जो कुछ भी तय करेंगे, संघ पूरी निष्ठा और पूरे संकल्प के साथ खड़ा रहेगी।
तो man of the match professor Sangeet Ragi, बहुत बहुत बधाई आपको। और कहने की जरूरत नहीं कि जो तमाम पैनलिस्ट थे हमारे यहाँ जिन्होंने अपनी बात रखी उन्होंने भी पूरे पुरजोर तरीके से अपनी बात रखी, लेकिन डायलॉग ऑफ द डे और मैन ऑफ द मैच के लिए आप दोनों को बहुत बहुत बधाई। और इसी के साथ हम अपने तमाम पैनलिस्ट का शुक्रिया अदा करते हैं। अनिला सिंह, आपका बहुत बहुत शुक्रिया चर्चा में शामिल होने के लिए। निशांत जी, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। प्रोफेसर संगीत रागी, आपका शुक्रिया। विनोद बंसल, डॉक्टर तस्लीम, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। और इश्करण सिंह भंडारी, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। तो कुल मिलाकर भैया जी जोशी का ये जो बयान आया है, ये जो बात निकली है, जैसा हम कह रहे हैं, ये दूर तलक जाएगी, लेकिन इस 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 बात का इंपैक्ट क्या होगा 2019 के चुनाव में या उसके बाद, ये देखने वाली बात होगी। और ये तो डिसाइड करेगी हमारी देश की प्यारी जनता, क्योंकि चुनाव सिर पर हैं और दूध का दूध पानी का पानी कुछ दिनों में ही हो जाएगा। फिलहाल Desh ki Baat में हमारे साथ जुड़ने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। और देश और दुनिया की बाकी खबरों के लिए आप देखते रहिए Zee Business. नमस्कार।